Assalamualaikum सुडेंट, कैसे हैं आप सब? उमीद हैं, आप सब खेरियत से होंगे? मैं आपकी कम्प्यूटर की टीचर, मिसमानूर आज का हमारा टॉपिक है, न्यूजबेपर के बारे में कि कम्प्यूटर हमारा न्यूजबेपर प्रोडूस करने में या प्रोड़क्स करने में किस तरह से काम किया जाता है किस तरह इस्तमार हम करते हैं अपने कम्प्यूटर को न्यू सेपर के लिए न्यू सेपर को बनाने के लिए हम कम्प्यूटर को किस तरह से इस्तमार कर सकते हैं आज का हमारा लेक्स स्टार्ट होता है चेप्टर नमबर 3 से चेप्टर नमबर 3 है हमारा कंप्यूटर in everyday life कंप्यूटर का हमारी रोज मारा जिंदगी पे असर यानि हमारी रोज मारा जिंदगी में हम कंप्यूटर को किस तरह से इस्वाल कर सकते हैं किस तरह से हम अपने कंपूटर कोई बागे कंपूटर की ठीडिया Será काम तरा LGBT करते हैं तो हमार अज का तरह सबस्तु है क्वें चैटेन नंबर opini किसन अबर करते Years त्री उसे लिखने हैं computer के newspaper की production में कि newspaper की production में हमारा computer किस तरह से इस्तमाल होता है कोई से त्री उसे आपने लिखने हैं उसके answer is three uses of computer in newspaper production are three استعمال computer के newspaper के production में जो है first step कंप्यूटर आर use computer इस्तमाल होता है for designing newspaper newspaper को design करने में computer किसले use होता है newspaper को design करने में second है हमारा computer technology now help people read news online जो computer technology है वो लोगों को मदद देती है online news पढ़ने में क्या करते हैं computer हमारा computer technology जो होती है हमारी वो लोगों की मदद करती है कि जो लोग होते हैं वो online news सुन सके third है हमारा computer are more helpful in the media industry जो computer है हमारी वो useful होती है हमारी media industry में first हमारा क्या था computer किस लिए यूज होती है computer हमारा newspaper डिजाइन करने के लिए यूज होता है computer technology now help people read online news जो हमारा computer technology है वो मदद करती है लोगों की online news पढ़ने के में last है हमारा computer are more helpful computer जो हमारी मदद करती है in media industry media industry में तो student आज के इस लेक्चर में हमने computer का इस समाल पढ़ाया है news paper की production के लिए इस लेक्चर में आपको इस लेक्चर को आपने दो से तीन बाद सुनना है इसको समझना है कुछ समझ ना आए तो जरूर पूछे आपको आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा इस लेक्चर के हमाले से आपको एक quiz भी दिया जाएगा उस quiz की timing अगले दिन सुबा 9 बजे की है वो quiz आप तब तक solve नहीं कर पाएंगे जब तक आपने lecture नहीं सुना होगा तो सबसे पहले आपने इस lecture को सुनना है इसको समझना है और फिर उस quiz को solve करना है Thank you